बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स। आज मैं आपको map projection के बारे में बताऊंगी जो कि आपका प्रैक्टिकल नंबर एट है बुक के ऊपर। map projection का पहले भी बहुत जो है वो ज़िक्र हो चुका है। map projection actually एक तरीक़ा है जिसकी मदद से हम ज़मीन पर मौजूद जो फ़र्ज़ी ख़ुतूत होते हैं, जिनको हम ख़ुतूत तूल बल्द और अर्ज़ बल्द कहते हैं, उनके जाल को हम एक हमवार सतह के ऊपर या हमवार कागज़ के ऊपर एक ख़ास तरकीब से जो है वो मुंतकिल करते हैं। तो इस ख़ास तरकीब से मुंतकिल करने के अमल को हम जो है वो map projection जो है वो कहते हैं। अब ख़ुतूत तूल बल्द और अर्ज़ बल्द के बारे में भी बहुत डिटेल से आपने प्रैक्टिकल नंबर वन में पढ़ा। थोड़ा सा मैं इंट्रोडक्शन दे देती हूँ कि ख़ुतूत अर्ज़ बल्द वो फ़र्ज़ी ख़ुतूत होते हैं जो कि ख़त इस्तिवा के मुतवाज़ी होते हैं और एक दूसरे के भी मुतवाज़ी होते हैं और ये शुमालन जनूबन फैले होते हैं। इनकी टोटल तादाद 180 होती है। ज़ीरो यानी इक्वेटर से नब्बे डिग्री शुमाल की तरफ और ज़ीरो से नब्बे डिग्री जनूब की तरफ। ख़ुतूत तूल बल्द जो हैं ये भी फ़र्ज़ी ख़ुतूत हैं जो कि ज़मीन पर लगाए गए हैं और ये ख़त निस्फ़ नहार के मशरिक़ और मगरिब में फैले होते हैं और कुतुब शुमाली और कुतुब जनूबी पर जाकर एक दूसरे से मिल जाते हैं। इनकी तादाद 360 होती है, ज़ीरो से 180 डिग्री मशरिक़ की तरफ और ज़ीरो से 180 डिग्री मगरिब की तरफ। अब ये जो ख़ुतूत हैं, ख़ुतूत तूल बल्द और अर्ज़ बल्द, इसके जाल को हम ग्रेटिक्यूल कहते हैं। अब इस ग्रेटिक्यूल को जब हम किसी मेथड के ज़रिए से, या आप कह सकते हैं कि इस ग्रेटिक्यूल को जिस मेथड से हम एक हमवार सतह के ऊपर मुंतकिल करते हैं मुख्तलिफ़ मैप्स बनाने के लिए, तो उस प्रोसेस को या उस मेथड को हम जो है वो map projection कहते हैं। The systematical drawing of parallels of latitudes and meridians of longitudes from the globe on a flat paper is called a map projection. A map projection is the representation of the Earth's parallels and meridians as a net or graticule on a plane surface. यानी ज़मीन पर बने हुए फ़र्ज़ी ख़ुतूत तूल बल्द और अर्ज़ बल्द के जाल, जिसको हम ग्रेटिक्यूल कहते हैं, जब हम उसकी ड्राइंग किसी हमवार कागज़ के ऊपर करते हैं एक ख़ास मेथड से, तो this method is called the map projection.
अब आपको पता है कि ज़मीन की सतह बिल्कुल हमवार नहीं है। तो इस सतह को आ, एक कागज़ के ऊपर मुंतकिल करना भी आसान काम नहीं है। इस अमल के लिए बहुत से तरीके इस्तेमाल किए जाते हैं जिसकी मदद से ज़मीन या इसके किसी हिस्से का सही नक्शा एक हमवार कागज़ पर मुंतकिल किया जाए। अब इस अमल के लिए जो मुख्तलिफ़ चीज़ें ज़हन में रखी जाती हैं वो ये होती हैं कि जो नक्शा है वो सही सिमत हो, यानी उसकी डायरेक्शन ठीक हो, सही शक्ल हो, यानी जिस शक्ल में वो ज़मीन के ऊपर इलाका या जिस चीज़ को हम ड्रॉ करना चाहते हैं, जिस शक्ल में वो ज़मीन पर है, उसी शक्ल में वो मैप पर आए। इसका रकबा दुरुस्त हो, यानी जो रकबा जैसे पाकिस्तान का रकबा सात लाख छियानवे हज़ार छियानवे मुरब्बा जो किलोमीटर है तो इसी तरह से मुख्तलिफ़ इलाकों के मुख्तलिफ़ रकबे होते हैं, उनकी मुख्तलिफ़ शेप्स होती हैं, मुख्तलिफ़ समत में वो वाक़ होते हैं, कोई ईस्ट में है, कोई वेस्ट में, कोई नॉर्थ में, कोई साउथ में, और उसके अलावा भी जितनी सिमतों के आपने पढ़े हैं, पीछे पूरा एक प्रैक्टिकल आपने किया था डायरेक्शंस के हवाले से। तो जिस जिस डायरेक्शन, जिस शक्ल, जिस रकबे में वो ज़मीन पर मौजूद हो, उसी शक्ल में वो नक्शे पर भी जो है वो ज़ाहिर हो। इसी तरह से नक्शे का पैमाना जो है वो ठीक होना चाहिए और इसके बनाने में सहूलत और आसानी हो। अब ये तमाम खूबियाँ जो ये पाँचों की पाँचों हैं, ये किसी एक प्रोजेक्शन में तो हो नहीं सकती कि एक तरह का प्रोजेक्शन हो जिसमें ये सारी चीज़ें हों, कि वो सही सिमत भी हो, वो सही शक्ल भी हो, उसका रकबा भी दुरुस्त आए, नक्शे का पैमाना भी ठीक हो और उसके बनाने में सहूलत और आसानी भी हो। तो इन तमाम खूबियों को इकट्ठा करने में और किसी एक प्रोजेक्शन की टाइप में मर्ज करने में कार्टोग्राफर्स ने साल हा साल से जो है वो कोशिशें जारी रखी हुई हैं। लेकिन अभी भी कोई भी एक प्रोजेक्शन ऐसा नहीं है जिसमें ये तमाम की तमाम जो खूबियाँ आपको देखने में जो हैं वो मिलें। इसीलिए प्रोजेक्शंस की बहुत सी जो है वो इकसाम हैं। तकरीबन दो दर्जन से ज़्यादा जो है वो मैप प्रोजेक्शंस जो हैं वो अब तक ईजाद हो चुके हैं कि इन्हीं चीज़ों को ज़हन में रखते हुए कि बेहतर से बेहतर प्रोजेक्शन आए जिसमें ज़्यादा से ज़्यादा खूबियाँ हों, यानी वो सही ज़मीन पर मौजूद मुख्तलिफ़ इलाकों को, मुख्तलिफ़ सूबों को, मुल्कों को, शहरों को, दरियाओं को या ज़मीन के ऊपर जितनी भी जो हैं वो लैंड फॉर्म्स बनी हुई हैं, जितने भी इलाके बने हुए हैं, उनको ठीक ठीक प्रोजेक्शन भी जो है ऐसा बन जाए कि उस प्रोजेक्शन को फॉलो करते हुए हम ठीक ठीक उसको मैप के ऊपर जो है वो शिफ्ट करें।
लेकिन अभी तक कोई भी एक ऐसी प्रोजेक्शन नहीं है जिसमें तमाम की तमाम खूबियाँ हों। अभी आगे चल के आप प्रोजेक्शन की इकसाम पढ़ेंगे, उनको डिटेल से ड्रॉ करना सीखेंगे तो आपको पता चलेगा कि उनमें से कुछ प्रोजेक्शन ऐसे होते हैं जिनके ऊपर रकबा ठीक ठीक ज़ाहिर होता है, यानी जिस जो ज़मीन पर रकबा है वही मैप के ऊपर ठीक ठीक आएगा। कुछ ऐसे होंगे जो सही शक्ल होंगे, यानी जिस शक्ल में कोई मुकाम ज़मीन के ऊपर वाक़ है उसी शक्ल में वो मैप के ऊपर या प्रोजेक्शन के ऊपर ड्रॉ होता है। कुछ ऐसे होंगे जिसमें डायरेक्शन इक्वी डायरेक्शंस होंगे, यानी सही सम्त होंगे, जिस डायरेक्शन में कोई चीज़ ज़मीन पर है उसी डायरेक्शन में वो होगी। लेकिन कोई भी मैप ऐसा नहीं होगा, प्रोजेक्शन मैप प्रोजेक्शन ऐसा नहीं है जी जो ये तमाम खूबियाँ जो हैं अपने अंदर समो के रखता हो। तो जो प्रोजेक्शन के मुताला है उसमें जो बुनियादी मालूमात और इस्लाहात की वजाहत की जाती है, उनका जानना, उनका ज़हन नशीन रखना जो है वो बड़ा मुआविन साबित जो है वो होता है। तो जो बुनियादी मालूमात एक प्रोजेक्शन आपको देता है उसमें ये आपकी बुक में कुछ छः पॉइंट्स जो हैं वो दिए गए हैं जो मैं डिस्कस करती हूँ। उसमें ये जो पहला पॉइंट है वो ये है कि ख़तूत तूल बल्द जो कि तमाम के तमाम बड़े दायरे हैं वो कुरा अर्ज़ को दो बराबर हिस्सों में तकसीम करते हैं। ग्लोब पर कुतुब शुमाली और कुतुब जनूबी पर एक नुक्ते पर मिल जाते हैं। इनमें ज़ीरो का जिसे निस्फ़ नहार कहते हैं, प्राइम मेरिडियन। ये सारी की सारी वो चीज़ें हैं जो आपने पहले पढ़ चुकी हैं। यानी एक प्रोजेक्शन क्या देता है आपको, ख़तूत तूल बल्द के बारे में बताता है। अब ख़तूत तूल बल्द आपको पता है कि अगर हम ज़मीन को एक दायरा मानते हैं, जिस तरह से ये इधर ये बन ये डायग्राम को अगर आप देखें, ठीक है, अगर हम ज़मीन को यूँ एक दायरा मानते हैं, ठीक है, और ये ख़त वो है जो कि ज़मीन को दो बराबर हिस्सों में तकसीम कर रहे हैं, जिसको हम प्राइम मेरिडियन या ख़त निस्फ़ नहार कहते हैं। तो इसके ये मशरिक़ की तरफ और फिर इसके यूँ मगरिब की तरफ ये जो फैले हुए ख़तूत हैं जो कि यहाँ पर कुतुब शुमाली और कुतुब जनूबी पर जाकर एक दूसरे से मिल जाते हैं, इनको हम ख़तूत तूल बल्द कहते हैं। इनके बारे में बहुत डिटेल से हमने प्रैक्टिकल वन में भी जो है वो किया है, ठीक है। इसी तरह से दूसरी चीज़ जो इसमें आ जाती है वो है ख़तूत तूल अर्ज़ बल्द।
अब अर्ज़ बल्द क्या है कि अगर हम ज़मीन को जो है वो एक दायरा मानते हैं तो ये वो ख़त है जो कि ज़मीन को दो बराबर हिस्सों में तकसीम करता है, जिसको हम ख़त इस्तवा कहते हैं। तो ख़त इस्तवा के शुमाल और ख़त इस्तवा के जनूब में वो ख़तूत जो कि ख़त इस्तवा के मुतवाज़ी हैं और एक दूसरे के भी मुतवाज़ी हैं और ये नॉर्थ पोल और साउथ पोल तक जो हैं वो फैले होते हैं। इन ख़तूत को हम ख़तूत अर्ज़ बल्द कहते हैं। इनकी तादाद आपको पता है एक सौ अस्सी होती है, ज़ीरो से नब्बे डिग्री शुमाल की तरफ और ज़ीरो से नब्बे डिग्री जनूब की तरफ। इसके बाद जो चीज़ आ जाती है वो है गोर। ये भी आपको पहले बताया हुआ है कि दो ख़तूत तूल बल्द के दरमियानी इलाके को हम गोर, जबकि दो ख़तूत अर्ज़ बल्द के दरमियानी इलाके को हम जोन कहते हैं। ये प्रैक्टिकल नंबर वन में ये सारी चीज़ें आपने बहुत डिटेल से जो हैं वो की हैं। और ख़तूत तूल बल्द और अर्ज़ बल्द जब हम मिला कर ड्रॉ करते हैं तो वो जो एक नेटवर्क बन जाता है, जैसे ये आपको ख़तूत अर्ज़ बल्द नज़र आ रहे हैं और इनके साथ ही मैं ख़तूत तूल बल्द भी ड्रॉ करूँ तो ये जो ख़तूत तूल बल्द और अर्ज़ बल्द का एक जाल सा बन गया है, इसको हम ग्रेटिक्यूल जो है वो कहते हैं। और इस ग्रेटिक्यूल में जो है वो फिर आ, इसी की मदद से हम किसी इलाके, किसी मुकाम या जगह को जो है वो बआसानी बयान जो है वो कर सकते हैं। अब ज़मीन की जो हकीकी शक्ल है वो आपको पता है बिल्कुल गोल नहीं है बल्कि जियोड है। ख़त इस्तवा पर वो बाहर की तरफ निकली हुई है जबकि कुतबी इलाकों पर वो अंदर की तरफ पिचकी हुई है। और इसकी वजह भी आपको पता है, ये आपने फ़र्स्ट ईयर में बहुत डिटेल से पढ़ा था कि ज़मीन में जो है वो दो तरह की मूवमेंट्स जो हैं वो हो रही हैं, एक है रेवोल्यूशन और एक है रोटेशन। रेवोल्यूशन का मतलब है कि ज़मीन अपने मदार में रहते हुए जब सूरज के इर्द गिर्द चक्कर लगाती है तो उसको हम मदारवी गर्दिश या रेवोल्यूशन कहते हैं। और एक है रोटेशन, यानी ज़मीन अपने एक्सिस यानी अपने महवर के इर्द गिर्द लट्टू की तरह भी घूमती है, जिसको हम रोटेशन कहते हैं। तो साइंस के पॉइंट ऑफ व्यू से जब भी कोई चीज़ गोल दायरे में घूमने की कोशिश करती है तो उस पर दो तरह की कुव्वतें जो हैं वो अमल में आती हैं। एक वो कुव्वत होती है जो कि उस चीज़ को गोल दायरे में घूमने के लिए चाहिए होती है, वो फोर्स, जिसको हम सेंट्रीपीटल फोर्स कहते हैं, सेंट्रीपीगल, बिल्कुल जी, सेंट्रीपीटल फोर्स कहते हैं। और दूसरी वो फोर्स होती है जो कि उतनी ही इंटेंसिटी में होती है या आप समझ लें कि उतनी ही पावरफुल होती है जितनी सेंट्रीपीटल फोर्स होती है, लेकिन वो ऑपोजिट इन डायरेक्शन होती है। यानी अगर सेंट्रीपीटल फोर्स किसी चीज़ को गोल दायरे में घुमाने के लिए फेवर करती है तो सेंट्रीफ्यूगल फोर्स उसको दायरे से बाहर खींचने में फोर्स ये जो है वो अपना काम करती है। तो अब ज़मीन क्योंकि गोल घूम रही है तो उस पर ये दोनों कुव्वतें काम कर रही हैं, सेंट्रीपीटल फोर्स भी और सेंट्रीफ्यूगल फोर्स भी। अब सेंट्रीपीटल फोर्स उसको कहती है कि तुम गोल गोल घूमो, और सेंट्रीफ्यूगल फोर्स उसको खींचती है गोल घूमने से। तो इस खींचा तानी की सूरत में क्या हुआ है कि ज़मीन जो है वो इक्वेटर पर यानी ख़त इस्तिवा पर बाहर की तरफ निकल आई है और जो कुतुबी इलाके हैं उसमें अंदर की तरफ धंस गई है, जिससे उसकी शक्ल बिल्कुल गोल होने की बजाय जियोड बन गई है। ऐसा न्यूटन के तजर्बे से भी साबित हुआ है। और ज़मीन की जब मेज़रमेंट्स ली गई, यानी ज़मीन के सेंटर से जो है वो उसको ख़त इस्तिवा तक भी मापा गया और पोलर एरिया तक भी मापा गया, तो पता चला कि ज़मीन जो है इसका जो रदास या रेडियस है वो ख़त इस्तिवा पर तीन हज़ार नौ सौ चौंसठ मील, जबकि कुतुबी इलाकों पर तीन हज़ार नौ सौ पचास मील है। यानी उसका इस्तवाई जो रदास है या रेडियस है वो ज़्यादा है कुतुबी रेडियस से। तो इससे भी साबित होता है कि ज़मीन जो है वो इस्तवाई इलाकों पर थोड़ा सा बाहर की तरफ निकल आई है और कुतुबी इलाकों पर थोड़ा सा अंदर की तरफ जो है वो धंस चुकी है। तो प्रोजेक्शन बनाते वक्त हम ज़मीन को जो है वो एक दायरा ही तसव्वुर करते हैं और इसका जो रेडियस हम लेते हैं वो ना तो हम तीन हज़ार नौ सौ चौंसठ मील लेते हैं और ना ही तीन हज़ार नौ सौ पचास मील लेते हैं, बल्कि हम एक एवरेज रेडियस इन दोनों को देख कर बना लिया है जो है तीन हज़ार नौ सौ साठ मील, ठीक है। और इसे दो सौ पचास मिलियन इंच के बराबर जो है वो तसव्वुर किया जाता है। यानी अगर हम प्रोजेक्शन ड्रॉ करेंगे आगे, जैसे आपने ड्रॉ करना सीखना है, तो इसमें जो हम ज़मीन का एक्चुअल रेडियस लेंगे वो हम 250 मिलियन इंचेस जो है उसके बराबर लेंगे। और ये 250 मिलियन इंचेस कैसे आया है ये भी मैंने आपको बताया है कि ये एक औसत या एवरेज रेडियस निकाल लिया गया है ख़त इस्तिवा के रेडियस और कुतुबी रेडियस को मिलाकर। ख़त इस्तिवा पर रेडियस जो है वो तीन हज़ार नौ सौ चौंसठ, जबकि कुतुबी इलाकों पर तीन हज़ार नौ सौ पचास है। तो एक जो एवरेज इसमें से लिया गया है वो तीन हज़ार नौ सौ साठ इसका निकला है। तो तीन हज़ार नौ सौ साठ मील को जो है अगर हम इंचेस में कन्वर्ट करें तो वो टू फिफ्टी मिलियन इंचेस जो है वो बनता है। तो आगे जब हम प्रोजेक्शन बनाएंगे, ड्रॉ करेंगे, तो उसमें आपको ये टू फिफ्टी मिलियन इंचेस का यूज़ जो है वो बड़ी आसानी से जो है वो समझ आएगा कि ये किस तरह से है, ठीक है। तो आज के लिए आपको इतना ही बताना था कि प्रोजेक्शंस जिसका क्या बहुत से पहले वाले लेक्चर्स में नाम सुन चुके हैं। तो असल में ये जो हैं प्रोजेक्शंस क्या हैं? ये ज़मीन पर मौजूद ख़ुतूत तूल बल्द और अर्ज़ बल्द को एक हमवार कागज़ के ऊपर शिफ्ट करने का मेथड है। और इसके बहुत से तरीक़ों हैं मैप प्रोजेक्शन के, यानी इसकी बहुत सी इकसाम हैं। और इसकी इतनी इकसाम इसलिए बनाई गई हैं कि ज़मीन की सतह हमवार नहीं है, उसमें बहुत सी जो है अप्स डाउन्स और मुख्तलिफ़ शक्लों के, मुख्तलिफ़ रकबों के, मुख्तलिफ़ समतों के जो हैं वो इलाके हैं। तो उन सारी चीज़ों को ठीक ठीक प्रोजेक्शन के ऊपर बनाना किसी एक प्रोजेक्शन के जो है वो समझे के का काम नहीं है, कि बस की बात नहीं है। तो इसके लिए फिर बहुत से कार्टोग्राफर्स ने जो हैं वो ज़माना कदीम से लेकर अब तक बहुत से तरीके जो हैं वो ईजाद किए हैं। तकरीबन दो दर्जन से ज़्यादा मैंने आपको बताया कि प्रोजेक्शन अब तक ईजाद हो चुके हुए हैं, जिनमें से कुछ जो हैं वो किसी ख़ास खूबियों के हामिल हैं और कुछ जो हैं वो कुछ दूसरी खूबियों के हामिल हैं। बाज़ प्रोजेक्शन में कुछ खामियाँ हैं, किसी में कुछ हैं, यानी कोई भी ऐसा प्रोजेक्शन नहीं है जो कि बिल्कुल फुल फ्लेज हो, जिसमें जो है वो तमाम खूबियाँ हों, यानी वो सही रकबा भी हो, सही समत भी हो, उसमें जो है वो नक्शे का पैमाना भी ठीक हो, उसको बनाने में सहूलत और आसानी भी हो। तो कोई भी ऐसा प्रोजेक्शन नहीं है। तो इसलिए मुख्तलिफ़ प्रोजेक्शंस को मिला कर जो है हमेशा जो है वो वॉल मैप्स और एटलस मैप्स जो हैं वो बनाए जाते हैं। या आप आगे जब आप मुख्तलिफ़ टाइप्स पढ़ेंगे प्रोजेक्शंस की तो उसमें भी आपको क्लियर होगा कि कौन सा प्रोजेक्शन जो है वो किस पॉइंट ऑफ व्यू से या उसमें क्या खूबियाँ हैं और क्या खामियाँ हैं और किस तरह से ये जो वर्ल्ड मैप्स या वॉल मैप्स, एटलस मैप्स, बुक में लगे हुए मैप्स आपको नज़र आते हैं, इनको बनाना इतना आसान काम नहीं है। इनके नीचे जो नेटवर्क बना होता है, ग्रेटिक्यूल जिसको हम कहते हैं, लॉन्गिट्यूड्स और लैटिट्यूड्स का, पहले उसको ड्रॉ करना पड़ता है किसी ख़ास प्रोजेक्शन के तरीके से और फिर उसके ऊपर जो है वो मैप जो है वो वर्ल्ड मैप या किसी सूबे का, इलाके का, मुल्क का जो है ड्रॉ किया जाता है। और और ये ऐसा इसलिए किया जाता है ताकि जो शेप उसकी ज़मीन के ऊपर है वही आपको मैप के ऊपर जो है वो नज़र आए। तो ये जो मैप प्रोजेक्शंस हैं ये बहुत अहमियत के हामिल हैं, इनके बगैर मैप का तसव्वुर भी नहीं जो है वो किया जा सकता। तो इस सारे प्रैक्टिकल को आप बहुत ध्यान से मेरे साथ साथ जो है वो कवर करेंगे। आज मैंने आपको सिर्फ introduction of the map projections करवाया है। कल इंशाल्लाह हम types of the map projection जो है वो डिटेल से करेंगे और इसी तरह से स्टेप बाय स्टेप जो है वो हम चलते जाएंगे। इसके बाद जो है वो फिर मुख्तलिफ़ जो टाइप्स हैं मेन आपकी बुक में जो आपको चार टाइप्स दी गई हैं, फिर उन हर टाइप्स की मज़ीद जो हैं वो ज़ैली जो हैं वो इकसाम हैं।
हर फिर मिसाल हर एक जो आप प्रोजेक्शन की टाइप है और उसकी जो मज़ीद आगे से टाइप्स हैं, उनमें से हर एक की कुछ खूबियाँ हैं, कुछ खामियाँ हैं, वो हम डिस्कस करेंगे। प्रोजेक्शन को पूरे का पूरा बनाना सीखेंगे कि किस तरह से एक प्रोजेक्शन को जो है वो ड्रॉ किया जाता है। इसके अलावा जो मेन इसमें चीज़ आपने नई आज की है, एक तो लॉन्गिट्यूड्स, लैटिट्यूड्स, ग्रेटिक्यूल, जोन, ग्रिड, इन सारी चीज़ों का तो आपने प्रैक्टिकल वन में भी किया है। जो नई चीज़ इसमें आपने की है वो हमने ज़मीन का रेडियस जो कि हम 250 मिलियन इंचेस तसव्वुर करते हैं मैप प्रोजेक्शन बनाते वक्त, वो हमने आज जो है वो डिस्कस किया है। और वो मैं दोबारा से रिपीट कर देती हूँ कि वो इस वजह से है कि ज़मीन की शेप की वजह से आपको जो मैंने सारी बताई है कि ज़मीन रिवॉल्व भी कर रही है, रोटेट भी कर रही है, जिसकी वजह से जो है वो उसकी शेप जो है वो गोल नहीं रही बल्कि वो जियोड हो गई है, ख़त इस्तिवा पर बाहर को निकल आई है और कुतुबी इलाकों पर अंदर की तरफ धंस चुकी है। ख़त इस्तिवा पर ज़मीन का radius three thousand nine hundred and sixty four miles, जबकि पोलर एरिया पर three thousand nine hundred and fifty miles जो है वो रेडियस है। तो इन दोनों रेडियस का एवरेज जो है वो three thousand nine hundred and sixty miles लिया गया है, जो कि तकरीबन टू फिफ्टी मिलियन इंचज़ के बराबर है। तो जब हम प्रोजेक्शन ड्रॉ करते हैं तो उसमें हम ज़मीन को एक दायरा ही तसव्वुर करते हैं और उस दायरे का जो रेडियस है वो हम 250 मिलियन इंचज़ जो हैं वो तसव्वुर करते हैं। तो ये एक नई बात है, इसको समझें। तो इंशाल्लाह फिर कल मैं आपको types of the map projection जो है वो करवाऊँगी। आज के लिए इतना ही काफ़ी है। लेक्चर को ध्यान से जो है वो सुने, अपनी बुक में से खोल के वहाँ से भी पढ़ें। कोई प्रॉब्लम आता है, किसी चीज़ की समझ नहीं आती तो आप मुझसे जो है वो डिस्कस कर सकती हैं। तो इसके साथ ही आज का लेक्चर ख़त्म होता है। अल्लाह हाफिज़।